बहुत ही अच्छा टॉस जीते हैं ये परिस्तितियों का पूरा उप्योग करना होगा अब ये है वो ग्यारा खिलाडी जो अपने टीमों के लिए खेल लेडिश और ये आ रहे हैं इनिंग की पहली गेंद का सामना करते हुए बहुत ही निराश लग रहे हैं बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बहुत ही गेंद फिर से डालने पड़ेगी वाइट बॉल्ल ये बहुत ही कठिन फिल्ड है गेंद बासी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी इनकी फील्ड प्लेस्मेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्रव्यू रचा रखी है बहुत ही अच्छी ठाल मेल तोनों बल्लेबासों के बीच में बढ़िया रणिंग बीट्विंट विकेट्स इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रणिंग बिट्विंट विकेट्स रही है कि मानू ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोक सकता एक एक्स्ट्रा रंच चुराने से बल्लबास पूरी तरह से चुप गए बढ़िया बोलिंग निश्चित तोर पे इसकी कामना नहीं कर रहे थे बढ़िया गेंद बाजी ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्लबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है ओ गेंद लगी बल्लेबास की बॉड़ी पर आशा करते हैं वो ठीक हैं बोलर अपने पसंदीदा छोड़ से गेंद बाजी करते हुए चलिए देखते हैं कि अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी बड़ी आ टाइमिंग एक रन असानी से पूरी की जा सकती है और बल्लेबास दो रन का कॉल देते हुए बहुत ही बड़ी आ टाल मेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन द विकेट्स जो बाउन्डरी से इश्क फरमाते हैं ये बात विपक्षी टीम को बखू भी मालूम है आत्म विश्वास भरिया पी लेकिन अंपायर ने ना का रहा अच्छी रनी मिट्वीन द विकेट्स बहुत ही उंदर रही है दोनों बल्लेबासों की बीच बढ़िया शॉट अगर तेज दोड़ें तो दो रन मिल सकते हैं यहां बहुत ही बढ़िया तालमेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन द विकेट्स खराब शॉट सेलेक्शन बिल्गुल समझ नहीं पाए गेंद को गेंद की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहां उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका फील्डिंग में परिवर्तन अब पता नहीं भाईया यह गेंद कहां जाएगी लाइन और लेंग्ट मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया सिक्स ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है खेल दिया है गाप में और यह एक रंड बहुती कॉंफिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नॉट आउट देते हुए यह बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी रचनात्मक शॉट खेला यह रन के लिए दौर लगाई क्या दूसरे की प्राप्ती होगी रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदा रही है दोने बल्ले बाजों के बीच ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है ओ चूप के इस बार निराश लग रहे है वहां मेरी माने इंदर नियाम को फिश्किस मत समझे जो अब बिग रीस पे ही खड़े हैं ओ गेन लगी बल्ले बास की बाड़ी पर आशा करते हैं वो ठीक हैं कवर पे फिल्डर तैनात किये हैं कैप्टन ने हवर में खेल दिया है और गैप में भी चाजन बल्ले बास पूरे नियंतरन में थे वहां फिल्ड में बदलाव बल्ले बास ने गेन बाजी को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा कोई मौका नहीं था वहां पर बॉल सेधा सीमा रेखा के बाहर वोहो जब ये मारना शुरू करते हैं इनको रोकना मुश्किल है ये बॉल तो लगी होगी उनको बॉलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए क्याप में खेल दिया है दो रन की कोशिश होगी यहां बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स रही है कि मानों ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोक सकता एक एक्स्ट्रा रन चुराने से सिंगल लिया बल्ले बाज स्ट्राइक रोपेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए यह बहुत ही कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी अवर में खेल दिया है और गैप में भी चार रन बल्ले बाज पूरे नियंत रन में थे वहां फील्ड में बदलाव इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहां मारे में ओ ऐसा लगता है गेंद को देखा ही नहीं वहां पे गया शॉट लगा है करारी मार क्या रोम मांचक मैच चल रहा है दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे हैं वाओ बढ़िया गेंद बाजी का फिलर्शन गेंद बाज द्वारा काफी तेज दौर लगाई है पहले रन के लिए यहां हमेशा दूसरे रन की तलाश में यहां दोनों बल्ले बाज समझदाई से गेंद बाजी कर रहे यहां गेंद बाज बल्ले बाज को वो गेंद समझ ही नहीं आई वर्ल्ड क्रिकेट में इनकी आक्रमक बल्ले बाजी से जाने जाते हैं यह दोनों बल्ले बाज अपसेट हो चुके हैं क्रीस पर दोनों ने पिच को अच्छी तरह समझ लिया है फील्डिंग में परिवर्तन चलिए देखते हैं कि अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी गेंद की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहां पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहां बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच ग्याप में खेल दिया है दो रन की कोशिश होगी यहां रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदर है दोनों बल्ले बाजों की बीच सिंगल स्रोपने के लिए पॉइंट फील्ड है जगा पर दो रन का कॉल रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदर है दोनों बल्ले बाजों की बीच बड़ी आ टाइमिंग एक रन असानी से पूरी किये जा सकती है और बल्ले बाज दो रन का कॉल देते हुए रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदर है दोनों बल्ले बाजों की बीच पावर प्ले की समाप्ती और अब फिल्डिंग टीम दो से अधिक फिल्डर्स को सर्कल के बाहर रख सकते हैं गेंद बास अच्छी लाए में दिख रहे हैं क्या ये विकेट्स ले पाएंगे चलिए देखते हैं हैलारान तेजी से लेते हुए बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रणी मिट्वीन दे विकेट्स बल्ले बास तेजी से और असानी से मिले दो रणी बड़िया रणिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ आत्मों विश्वास भर्यापी लेकिन अंपायर ने ना का रहा यह तो चीत है कि रफ्तार से भग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में और यह उठा के खेल दिया है बोल सीधा फील्डर के पास और यह क्याच आउट कवर पे फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने कमाल का शॉट दो रन मिल सकते हैं बढ़िया रनिंग दोनों बल्लेबाजों की विकेट के बीच बल्लेबाज नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार बल्लेबाज निश्चित रूप से दो रन ले सकते हैं बढ़िया रनिंग दोनों बल्लेबाजों की विकेट के बीच बढ़िया टाइमिंग एक रन असानी से पूरी किये जा सकती है और बल्लेबाज दो रन का कॉल देते हुए बहुती बढ़िया तालमेल दोनों बल्लेबाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया गया है बहुती कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए बहुती कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए बल्ले बास को कोई आडिया नहीं था उस गेंट के बारे में शांदार गेंट बाजी यह बहुती कठिन फील्ड है गेंट बाजी करने के लिए गेंट बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सठीक रखनी होगी काफी तेज दोड लगाई है पहले रण के लिए यहां हमेशा दूसरे रण की तलाश में यहां दोनों बल्ले बास आकरामक कप्तानी स्लिप फील्डर लगाया गया है वड़िया शॉट अगर तेज दोड़े तो दो रण मिल सकते हैं यहां बढ़िया रणिंग दोनों बल्ले बासों की विकेट के बीच वाओ बढ़िया गेंद बासी का प्रदर्शन गेंद बास द्वारा अच्छी तरीके से खेला आसानी से दो रण मिल सकते हैं रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदर रही है दोनों बल्ले बासों की बीच पेज गती के गेंद बासों को काफी आसानी से खेला इनोंने गनेक करने में नाकाम पूरी तरह मिस्स किया बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां ये शॉट खेलने की लगता है अपनी एकागरता खुब बैठे दो रन का कॉल रणिंग बिट्वें दो विकेट्स बहुत ही उमदर रही है दोनों बल्ले बासों की बीच फील्डर पॉइंट पे लगाया गया है बहुत अच्छे रणिंग बिट्वें दो विकेट्स सिंगल्स रोपने के लिए पॉइंट फील्डर जगा पर बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए चुरा लिया है एक रण बड़िया रणिंग बिट्वें दो विकेट्स यह तो चीत है कि रफतार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में यह तो चीत है कि रफतार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में रचनात्मक शॉट खेला यह रन के लिए दॉन लगाई कि आध दूसरे की प्राप्ती होगी रणिंग बिट्वें दो विकेट्स बहुत ही उम्दा रहे हैं दोने बल्ले बाजो के बीच बिल्कुल चक्त्मा खागे हैं वहां रणिट बढ़ाने की कोशिश में आज का वेदर फॉरकास्ट तो कह रहा था के दूप होगी और यह देखिए टिप टिप बरसा पानी बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बल्ले बास की अच्छी कोशिश पर बॉल सीधा फील्डर के हाथ में बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए ग्राउंड पे पानी तो अब दिखनी शुरू हो गई है बता है अमपायर्स जल्दी गेम बन करा देंगे हवर में खेल दिया है और ग्याप में भी चाजन बल्ले बास पूरे नियंतरन में थे वहाँ चलिए देखते हैं कि अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी पूरी तरह मिस्स किया वहाँ दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है बहुत ही अच्छी रणनी थी यहां बन लिबास को देखते हुए एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर लगाया है दो रन का कॉल होती बड़ी अतालमेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रणनी बिट्वीन दुट्विकेट्स बहुत अच्छी रणनी बिट्वीन दुट्विकेट्स बल्लेवाज अपनी पहली गेन की तयारी करते हुए इसे अंग्रेजी में कहते हैं बुल्जाइ जबरदस्ट फील्डिंग निराश होकर पैविलियन की तरफ लटते हुए स्पिनर्स को बड़ी खुपसूरती से खेलते हैं ये बल्लेवाज अभी तक का खेल देखके लग रहा है कि ये पिच दोनो बाटिंग और बोलिंग के लिए परियाप्त है बल्लेवाज तो कोई आइडिया नहीं था उस गेंद के बारे में शन्दार गेंद बाजी बहुत ही खराब शॉर्ड ये तो गेंद बाज ने चक्रव्यू रच रखा था जिस तरह मचली फस्ती है जाल में उसी तरह बल्लेवाज फस गए इनके जाल में बोलर को अपनी लाइन एन लेंद सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ ये गेंद फिर से डालनी पड़ेगी वाइड बॉल गेंद बाज ने डीप एक्स्ट्रा कवर पर भी एक फील्डर लगा है अतियुत्तम गेंद बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहाँ ये शोर्ट खिलने की लगता है अपनी एका ग्रता खो बैठे नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए बल्ले बाज नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार सिंगल लिया बल्ले बाज स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं बोलर ने तो बल्ले बाज को वापसी का रास्ता दिखा दिया गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाज ही कर रहे हैं काफी तेज दौर लगाई है पहले रन के लिए यहां हमेशा दूसरे रन की तलाश में यहां दोनों बल्ले बाज बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए कुछ अलक करने की कोशिश में गेंद बाज अपनी लाइन नहीं पकड़ पाए जो मदद इस गेंद बाज को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा अच्छा शॉट लेकिन सिंगल ही मिलेगा बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बहुत ही जोरदार अपील लेकिन अंपायर का इशारा नोट आउट काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में थी गेंद बहुत ही बड़िया कैच फील्डिंग को जाज बहुत खुश होंगे इस प्रदर्शन से लंबी पारी खेलने की कोशिश होनी चाहिए बहुत वक्त बचा है इस मैच में जल्दबाजी की कोई जरूरत होनी नहीं चाहिए बहुत ही अच्छी थाल मेल तोनो बल्ले बाज़त बीच में बढ़िया राणिंग में टूइंड विकेट्स सिंगल्स एंड डबल्स लिमिटेट ओवर्स फॉर्माट में काफी जरूरी है गेंड बास बल्ले बास के पास गए और कहा कि आज आपका भागया अच्छा है और बल्ले बास का कोई मन नहीं है उनसे मू लगने का अच्छी तरीके से खेला आसानी से दो रन मिल सकते हैं बढ़िया रनिंग दोनो बल्ले बासों की विकेट के बीच बल्ले बास नहीं गेंड खेलने के लिए पूरी तरह तयार यह शॉट गया हवा में और गैप में भी गया फील्ड में बदलाओ बहुत लै में नजर आ रहे हैं बल्ले बास तेजी से और असानी से मिले दो रन रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदर है यह दोनों बल्ले बासों के बीच गैप में खेल दिया है क्या ये दो रन ले सकते हैं यहाँ बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बासों की विकेट्स के बीच बोलर को अपनी लाइन एन लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बासों के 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 बासो झाल झाल जिस तरह आज कल स्पिनर की दुलाई करते हैं ये क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में दो रंका कॉल चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में सीधा फील्डर के पास बदले बास सरलता से खेल पा रहे हैं इस चौट को उठा के खेल दिया है खुबसूरत शौट और ये सीधा बाउंडरी के पार हेलारान तेजी से लेते हुए ये तो चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में तेज केंद बास वापस आते हुए अच्छा शौट था ये पर गेंद इंसाइड सर्कल को पार नहीं कर पाई बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ पावर प्ले समाप्त होने के बाद अब फील्ड तो खुल चुकी है अब इने सिंगल्स और डबल्स की मदद से एक लंबी साजेदारी की कोशिश करनी चाहिए गाप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्डर वहां मौझूद चुरा लिया है एक रन बढ़िया रणिंग बिट्वीं दे विकट्ट्स रणिंग बिट्वीं दे विकट्स बहुत ही उम्दर है ये दोन बल्स उस चाहिए हवा में उठा दिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे बल्ले बाज यहाँ काफी आक्रमक मूड में लग रहे है सीधा फील्डर के पास बल्ले बाज सरलता से खेल पा रहे हैं इस चौट को स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है ओ बहुत ही भेदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बाज को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है अच्छा शौट था यह पर गेंद इंसाइट सर्कल को पार नहीं कर पाई गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाज ही कर रहे है यह देखा बल्ले बाज का रौदर रूप उसे मालूम है कि गेंद का क्या हश्र करना है ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बल्ले बाजों को थोड़ी तेजी से रन बनाने होंगे यहाँ क्या आप में खेल दिया है दो रन की कोशिश होगी यहाँ क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत यूंदर रहे हैं दोन बल्ले बाजों के बीच दूसरे छोर से स्पिनर का अगमन यह बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी एक बड़ा शोर्ट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दिल करने की कोशिश करनी होगी धमाकेदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन दोनों बल्लेबाज द्वारा अपनी टीम को काफी मजबूत स्थिती में लाके रख दिया है इन्होंने कवर पे फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहाँ बढ़िया रनिंग दोनों बल्लेबाजों की विकेट के बीच अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाज ही कर रहे हैं शॉट गेंदबाज के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रन बोलिंग में परिवर्तन तेज गेंदबाज को लाया जा रहा है गाप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्डर वहां मौझूद इन्हें खेलते देख लगता है कि पेस बोलिंग जादा असानी से खेल लेते हैं चलिए देखते हैं कि अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी यह स्पिनर्स के सामने विक्राल रुपधारन कर लेते हैं बहुत अच्छी रुनिंग बिट्वीन दे विकेट्स स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है सीधा फील्डर के पास खेल दिया है गैब ढूनने में असमर्द बल्ले के एक तम बीट से शोट को मारा जबरदस्ट शोट ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है अच्छा शोट था यह पर गेंड इंसाइड सर्कल को पार नहीं कर पाई इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंड बाजी करनी होगी यहां सिधा फील्डर के पास खेल दिया है गैब ढूनने में असमर्थ ओ बहुत ही भेदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है नजाकत से खेला एक रन के लिए बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन द विकेट्स कवर्स पे फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्तन ने बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन बॉलर्स को अपनी लाइन का ध्यान रखना होगा खेल में बने रहने के लिए इनको अपनी रनों की आउसत को बढ़ाना होगा आपना विश्वास बड़ा होगा बल्ले बास का यहां क्या ये बड़ी पारी खेल पाएंगे चलिए देखते हैं बढ़िया शॉर्ट बस सिंगल मिलेगा यहां बहुती बढ़िया पिच रही है ये शुरुआत में गेन बास को मदद जरूर मिली लेकिन अब बल्ले बाजी के लिए एक दम अनुकूल है लगे व्यश्युक्त बढ़िया धंसे खेला सिंगल के लिए अब है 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 स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है अच्छा शौट था ये पर गेंद इंसाइड सरकल को पार नहीं कर पाई बोलर को अपनी लाइन एन लेंद सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ गैप में खेलने का प्रियास लेकिन फील्डर मिले वहाँ पास फील्डर है कवर पर हवर में खेल दिया है और गैप में भी चाजन बल्ले बास पूरे नियंत्रन में थे वहाँ बहुत ही अलग किसम की फील्ड लगाई है यहाँ कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्ले बास बहुत ही बड़िया तालमेल दोनों बल्ले बासों की बीच में अच्छी रणी मिट्वीन द विकेट्स जो मदत इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा यह बड़िया रणेंग अधभूत रणेंग के इस गती के गेन बास वापिस आते हुए कवर पे फील्डर तैननाद किये हैं कैप्टन ने इसे तो जड़ दिया चार रण के लिए दिल खुश कर दिया इस पारी से बहुती बड़िया अर्दशतक वोहो जब ये मारना शुरू करते हैं इनको रोकना मुश्किल है नजाकत से खेला एक रण के लिए दोनों बल्लेबास अपसेट हो चुके हैं क्रीज पर दोनों ने पिच को अच्छी तरह समझ लिया है ओ, खीच के मारा है, गेन गोली की तरह सीमा रिखा के उस पार जाती हुई बहुत ही आक्रामक बल्लेबास है ये विश्व क्रिकेट में कुछ अलग करने की कोशिश में गेंद बास अपनी लाइन नहीं पकड़ पाए वाइड बॉल बॉलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए धीमी गेंद का अच्छा उपयोग कर सकते हैं स्पिच पे तो रंका कॉल सिंगल्स और डबल्स लिमिटेट ओवर्स फॉर्माट में काफी जरूरी है पढ़िया शॉट बस सिंगल मिलेगा यहाँ दूसरी ओवर्स की शुरूआत यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है यहाँ तो नाक के नीचे से एक रंच चुरा लिया बॉस बल्लेबाज हमेशा रंच चुराने के लिए तयार रहते हैं बढ़िया रणिंग दोनों बल्लेबाजों की विकट के बीच बल्लेबाज ने इस गेंद को पड़ा भी और जड़ा भी लगाया चक्का खेलारी एक दूसरे का लेट्स को आप